Guys अगर आप सब credit card, debit card, UPI या किसी भी वॉलेट से पेमेंट रिसीव करना चाहते हैं, अगर आपके पास छोटा मोटा कोई भी बिजनेस है तो आप सबके लिए ये पेमेंट गेटवे बहुत ही यूजफुल है, जो कि ईजी वोज पेमेंट गेटवे है, जो कि आप सबको आप देख रहे हैं स्क्रीन पे, जो ये जो वेबसाइट है बहुत ही यूजफुल है, जिसमें आप सबको एक सौ पेमेंट मोड से आप सब ले सकते हैं। जिसमें मैं बता दूं कि किसी भी यूपीआई से ले सकते हैं, किसी भी Credit card से ले सकते हैं, किसी भी डेबिट कार्ड से ले सकते हैं और वॉलेट कुछ कुछ इसमें इंक्लूड किया गया है, वो वॉलेट से भी आप सब पैसा ले सकते हैं। तो कैसे मैं इसको बताऊंगा प्रोसेस कि किस तरीके से मैं इसमें क्रिएट करते हैं अकाउंट और किस तरीके से पेमेंट लेते हैं। लेकिन मैं आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ ओनली फॉर अकाउंट क्रिएट करने का प्रोसेस, जो कि आप सब आसानी तरीके से अकाउंट क्रिएट कर पाएंगे। जो कि इसका जो केवाईसी होता है ट्वेंटी फोर आवर्स में होता है। जब तक आपका केवाईसी कंप्लीट नहीं होता है तब तक आप सब इस वेबसाइट पे पेमेंट कोई भी रिसीव नहीं कर पाएंगे। तो चलो फाइनली हम चलते हैं इसके वेबसाइट पे। वेबसाइट पे जैसे आप उस पर क्लिक करेंगे या तो ईजी वोज आप देख लीजिए, आप जैसे सर्च करेंगे तो गूगल पे आपको मिल जाएगा। उसके बाद फाइनली आप साइन अप का प्रोसेस जो है, सबसे पहले आपका बिजनेस का नाम यानी आप खुद का अपना नाम डाल दीजिए, नीचे में एक ईमेल आईडी, उसके बाद नीचे एक कॉन्टैक्ट नंबर, उसके बाद एक एड्रेस डाल दीजिए, उसके बाद अपना एक पासवर्ड क्रिएट करने के बाद रेफरल कोड ऑप्शनल है, आपको नहीं डालना है, कुछ भी मत डालिए। और नीचे में सबमिट वाला ऑप्शन एक दिख रहा है आपको, ये सबमिट वाले पे क्लिक कर दीजिए। तो चलो फाइनली ये वाला जो प्रोसेस है पूरा जो मेरा पर्सनल डिटेल्स मैं इधर फिल करता हूँ। उसके बाद फाइनली मैं सबमिट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देता हूं। तो गाइज मैं बता दूं कि अगर आप जो पासवर्ड आप क्रिएट करते हैं फाइनली स्ट्रॉन्ग कीजिएगा। उसके बाद ऊपर में आप देखेंगे एक सक्सेसफुल एक मैसेज आया कि आपका अकाउंट फाइनली तरीके से सक्सेसफुल हो चुका है। उसके बाद जो आप ईमेल आईडी इधर डाले हैं उसी ईमेल आईडी पे एक लिंक सेंड किया गया है, वो ईमेल आईडी पे आपको जाना है। उसके बाद उधर एक देखेंगे एक लिंक पे आपको क्लिक कर देना है। अगर आप इधर से लॉगिन करना चाहेंगे अभी तो अभी आपका लॉगिन नहीं होगा, लेकिन इसमें फॉरगेट और साइन अप का प्रोसेस दिया गया है, आप सब ये दोनों प्रोसेस करते हैं। तो चलो फाइनली आपको हम एक बार ट्राई कर दिखाता हूँ कि इस बार मैं लॉगिन इधर से हो पाता हूँ या नहीं। तो फाइनली तरीके से अपना ईमेल आईडी एक पासवर्ड डाल दिया, उसका फाइनली लॉगिन पर जब मैं क्लिक किया तो हमको मैसेज आया कि आपके ईमेल आईडी पे एक लिंक सेंड किया गया, उधर से आप जाके लॉगिन हो सकते हैं। चलो फाइनली हम चलते हैं अपने एक ईमेल आईडी पे, जो मेरा ईमेल आईडी मैं इसमें डाला था उसी ईमेल आईडी पे हमको एक लिंक आया है। तो गाइस देखेंगे मैं अपना ईमेल आईडी में आया तो हमको इस तरह एक लिंक आ चुका है। इसी लिंक पे आपको क्लिक करना, जो कि आप देखेंगे click confirm your email ID, upload your KYC document, यानी केवाईसी जब तक आप नहीं करेंगे तब तक आपका इसमें आप पेमेंट रिसीव नहीं कर सकते हैं। इसके लिए आपको एक पैन कार्ड होना चाहिए, एक bank account होना चाहिए, जिसमें आपको एक चेकबुक भी होना चाहिए। चेकबुक अगर कंपलसरी है क्योंकि आप सबका जो पेमेंट है वो आपको चेकबुक के थ्रू यानी वेरिफिकेशन किया जाता है कि आपका अकाउंट सही है कि नहीं। कभी-कभी आपका सब अकाउंट का नंबर गलत डाल देते हैं, इसके लिए फाइनली अकाउंट को आपको वेरिफिकेशन किया जाएगा, उसके बाद जाके आपसे उसका पेमेंट जो है रिसीव कर सकते हैं। देखेंगे अभी मैं बताया कि इसमें डिजिटल हर कुछ हो सकता है, यानी एक आइटम जिस प्रकार हम सब अकाउंट यानी एक लिंक क्रिएट करते हैं, उसी प्रकार इस वेबसाइट में आप लिंक क्रिएट करके पेमेंट को रिसीव कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको डॉक्यूमेंट जो आपको अपलोड करना कंपलसरी है। अगर आपको वीडियो देखना है तो इसकी वेबसाइट यानी ऑफिशियली एक वीडियो लॉन्च किया गया है, तो आप वो वीडियो देख लीजिए, नहीं तो आप फाइनली आप इधर देख पाएंगे एक ऑप्शन दिया गया है click confirm your email ID पे आप जैसे क्लिक करेंगे तो ये फाइनली एक वेबसाइट पे लेके जाएगा, जिसमें एक मेंशन किया गया है कि आपका अपना पर्सनल डिटेल्स में, जैसे कि आपको मैं अभी बताया कि आपका पैन कार्ड, बैंक का स्टेटमेंट आप सब इसको फिल करना पड़ेगा। तो चलो फाइनली हम ये सब जो प्रोसेस है पूरा आपको मैं करके दिखाता हूँ। तो क्या आप देखेंगे इधर हमको एक मैसेज आया है कि फाइनली तरीके से आपका ईमेल आईडी एक्टिवेट हो चुका है। अभी आप अपना एक ईमेल आईडी, एक पासवर्ड डालिए और फाइनली लॉगिन पर आप क्लिक कर दीजिए। तो चलो फाइनली फटाफट ये वाला प्रोसेस पूरा करता हूं और लॉगिन पे क्लिक करता हूं। तो गाइस फाइनली अपना मैं ईमेल आईडी पासवर्ड डालने के बाद लॉगिन पे क्लिक किया। चाहे तो अपना पासवर्ड को सेव कर सकते हैं, तो आप नेवर कर दीजिए। उसके बाद आप देखेंगे एक ऑप्शन आपको मिलेगा केवाईसी डॉक्यूमेंट का। केवाईसी में अभी आपका बैंक का चेकबुक, उसके बाद एक पैन कार्ड डालना चाहिए और बिजनेस डिटेल्स में आपको जो भी है बायोडाटा आप इधर फिल कर दीजिए। उसके बाद फाइनली आप सबमिट पे क्लिक कर दीजिए। सबमिट पे क्लिक करने के बाद 24 आवर्स लगता है, यानी पूरे दो दिन के बाद आपका अकाउंट एक्टिवेट कर दिया जाएगा। चलो फाइनली हम ये सब जो प्रोसेस है पूरा करता हूँ। सबसे पहले मैं के के वाई सी डॉक्यूमेंट में मेरा पैन कार्ड और जो मेरा बैंक का चेकबुक है ये सब मैं आपको फिल करता हूँ। तो चलो फाइनली जैसे आप प्रोफाइल पे क्लिक कर देंगे तो सबसे पहले अपना प्रोफाइल भी आपको मेंशन कर लेना है, जिसमें अगर आप अपना चाहते हैं फोटो डालने के लिए तो इसमें से डॉक्यूमेंट चॉइस कीजिए। उसके बाद अगर आपके फ़ोन में जो भी फोटो रहेगा उसे सेलेक्ट करने के बाद इसको आप सेटिंग कर दीजिए। जैसे कि देखिए मैं एक फ़ोटो इधर सेटिंग किया हूँ, इसी प्रकार आप हर कुछ इधर से फिल कर लीजिए। नीचे जब आप सेलेक्ट करेंगे गाइज तो नीचे में आपका पूरा बायोडाटा, जैसे कि आपका पिन कोड क्या है, एरिया का पिन कोड, सिटी कौन सा है, स्टेट कौन सा है। अगर आपके पास कोई वेबसाइट है तो वेबसाइट का इधर अपना डाल दीजिए नाम। उसके बाद फाइनली आप सेव पे क्लिक कर दीजिए। सेव पे क्लिक करने के बाद नीचे में एक ऑप्शन मिलेगा डॉक्यूमेंट का, तो डॉक्यूमेंट पे जब आप क्लिक करेंगे तो आपका बैंक का चेकबुक इधर मांगा जा रहा है, या स्टेटमेंट अगर आपके पास है, चेकबुक नहीं है तो कोई इशू नहीं। अगर आपका पास बैंक का स्टेटमेंट है तो आप स्टेटमेंट भी डाल सकते हैं। साथ में डिजी लॉकर अगर आपके पास अवेलेबल है तो आप सब डिजी लॉकर से भी इसमें अपना डॉक्यूमेंट को फिल कर सकते हैं, ये एक्सेप्टेड है। उसी प्रकार हर प्रकार का इधर देखेंगे मेंशन किया गया, जैसे कि अगर आपका बिजनेस में अगर आपका जीएसटी का नंबर क्या है, अगर जीएसटी नंबर नहीं है तो ऑप्शनल है, वो डाल भी सकते हैं और नहीं भी डाल सकते हैं, क्योंकि छोटा मोटा जो बिजनेसमैन होता है उनके पास जीएसटी नंबर नहीं होता है। तो आप सब इधर से ये सब फिल कर सकते हैं और जीएसटी नंबर आप छोड़ सकते हैं। तो पूरे बायोडाटा आप इधर से फिल कर लीजिए। फिल करने के बाद जैसे कि मैं अभी इस वीडियो को पोस्ट करके मैं पूरे बायोडाटा इधर फिल करता हूँ। फिल करने के बाद क्या आपको फाइनली अभी 24 आवर्स आपको वेट करना पड़ेगा। 24 आवर्स के बाद आपका ये अकाउंट एक्टिवेट किया जाएगा। उसके बाद आप सब जैसे राजोर पे आपको एक वेबसाइट के बारे में मालूम होगा जिसमें हम सब पेमेंट लिंक छोड़ के अगर हम सब पेमेंट को रिसीव करते थे, उसी पर इसमें भी है।
आप देखेंगे मेरा फाइनली तरीके से मेरा अकाउंट ऊपर में देखिए मेरा फोटो भी दिख रहा है कि मेरा अकाउंट एक्टिवेट हो चुका है। अगर आप डैशबोर्ड चेक करना चाहते हैं इधर देखेंगे एक ऑप्शन दिया गया है डैशबोर्ड का, साथ में इसका एक अब प्ले स्टोर पे एक एप्लीकेशन भी है, तो आप सब इसको एप्लीकेशन को भी डाउनलोड कर सकते हैं। उसके बाद क्विक पे का ऑप्शन दिया गया, यानी क्विक पे, यानी आपको एक ही दिन में आपका पेमेंट जो है रिसीव किया जाएगा आपके bank account में। यानी आज सुबह छः या दस बजे के अगर आप सब पेमेंट रिसीव हैं तो आज डेट में आपके bank account में money transfer किया जाएगा, चाहे Credit card का हो, चाहे डेबिट कार्ड का हो, या यूपीआई का हो, या किसी भी वॉलेट का हो, पेमेंट आपको सेम डेज में ही सेटलमेंट किया जाता है। चार्ज के बात कर लें तो वो आपके बिजनेस के ऊपर डिपेंड करता है, यानी आपको एग्रीमेंट इधर कितना आता है वो आपको देख लेना है, या तो कस्टमर केयर का एक नंबर इधर दिया गया है तो आप कस्टमर केयर से बात करके चार्ज के बारे में पूछ सकते हैं। चार्ज में बता दूं कि वन पॉइंट ये टू रहेगा या तो वन, वन पॉइंट रहेगा, साथ में आपका इधर एक क्रेडिट पॉइंट भी मिलेगा, यानी आप जितना इधर से पेमेंट रिसीव करेंगे उसके ऊपर एक पॉइंट ले आता है, वो पॉइंट को आपसे रिडीम कर पाएंगे और रिडीम करने के बाद ऑनलाइन आप सब इधर से रिचार्ज कर पाएंगे। इससे भी आप सबको अच्छा हो जाएगा और साथ में आप सबका सेफ सुथरा आप सबका बिजनेस चलता रहेगा। तो गाइस ये एप्लीकेशन अगर आप सब क्रिएट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको काफ़ी जरूर लाइक कीजिए, कॉमेंट कीजिए, साथ जरूर शेयर कीजिएगा। सबको इस वीडियो के रिगार्डिंग कुछ इशू है तो आप सब कमेंट करके हमसे पूछ सकते हैं।